हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Study watt पर। इस वीडियो में हम आपको प्रतिशत के बारे में A to Z समझाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए प्रतिशत क्या होता है ये समझ लेते हैं। तो प्रतिशत को हम सबसे पहले लिख सकते हैं प्रति अधन शत। इसका अगर संधि विच्छेद किया जाए तो दो शब्दों में टूटेगा, ठीक है। तो प्रति का मतलब होता है प्रत्येक है, ठीक है, प्रत्येक होता है। और शत का मतलब होता है 100, मतलब 100 में प्रत्येक, 100 में जो कुछ भी है वो हो जाएगा हमारा प्रतिशत। एग्जाम्पल के लिए हम लेते हैं जैसे 20%, इसका मतलब हुआ 100 में 20। आप समझ लेते हैं इसका सिंबल क्या होता है। देखिए प्रतिशत को इस चिन्ह से हम दर्शाते हैं। अगर जो ये चिन्ह आपको कहीं दिखाई दे तो आप समझ लीजिए ये कुछ नहीं है बल्कि प्रतिशत का चिन्ह है। इस प्रतिशत का मतलब हो गया 20 और प्रतिशत का मतलब होता है बटे में 100, ये भी जान लीजिए। तो क्या हो गया 20/100। अगर इसको काटें तो ये कट जाएगा, 2 5 10, मतलब आ जाएगा 0.5। 20% को हम इस तरह भी लिख सकते हैं। देखिए एक एग्जाम्पल हम और लेते हैं। अगर जो आपको कह दिया जाए 30 का 20% निकालिए, तो समझ लीजिए कैसे निकालेंगे इसको। तो 30 लिखेंगे। देखिए हमेशा गणित की भाषा में का का मतलब होता है गुणा, तो गुणा चिन्ह लिखेंगे और 20% लिखेंगे, ठीक है। इस तरह पहले हम लिख लेंगे, इसका मतलब ये हो गया। अब फिर लिखेंगे यहाँ पर देखिए 20 गुणे 20% को हमने क्या बताया 20/100 के रूप में लिख सकते हैं, क्योंकि 20 और प्रतिशत का मतलब होता है बटे में 100। तो देखिए एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया। अगर जो आप कटने का नियम का वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाएं, आपको मिल जाएगा। तो देखिए एक जीरो से एक जीरो कट गया और इस जीरो से इस जीरो को काट देंगे क्योंकि ऊपर नीचे है। अब बचा क्या, नीचे तो कुछ नहीं बचा है, ऊपर सिर्फ बचा है 3 गुणे 2 और 3 गुणे 2 का मतलब होता है 6। तो ये हमारा आंसर आ गया। 30 का 20% 6 होगा। हमारा अगला क्वेश्चन है 150 का 40% बताइए। तो चलिए इसको हम सॉल्व करते हैं इसी की तरह। तो सबसे पहले हम लिखेंगे 150 और गणित में हमेशा का का मतलब होता है गुणा और 40 और प्रतिशत का अर्थ होता है बटे में 100। तो क्वेश्चन को हमने सबसे पहले समझकर लिख लिया। तो क्या करेंगे, ये 0 से ये 0 काट देंगे, इस 0 से इस 0 को काट देंगे तो यहाँ पर बचा क्या, ऊपर 15 गुणे 4 बचा, नीचे 1 बचा, 1 नीचे रहे कोई मतलब नहीं होता है। तो 15 गुणे 4 करेंगे तो आ जाएगा 60। तो ये हो गया हमारा फाइनल आंसर। इस तरह आप किसी भी क्वेश्चन को हल कर सकते हैं। तो हमारा तीसरा क्वेश्चन है प्रतिशत का प्रतिशत निकालना। तो कैसे निकालेंगे ये समझ लेते हैं। तो कुछ नहीं करना है, 60% मतलब 60/100, पहले इस तरह कर लेंगे। का मतलब गणित में हमेशा गुणा होता है। 70% का मतलब होता है 70 और बटे में 100, इतना हो गया। अब देखिए 0 से 1 0 को काट देंगे, इस 0 से 0 को काट देंगे। अब देखिए ऊपर क्या बचा है, तो ऊपर बचा है 6 गुणे 7 और नीचे सिर्फ सिर्फ ये 100 बचा है। तो 7 6 हो जाएगा 42, 42 बटे 100। अब इसको काट भी सकते हैं। देखिए 42 बटे जो 100 है इसको हम काट भी सकते हैं और ऐसे भी लिख देंगे तो भी आंसर हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर काट के लिखेंगे तो और अच्छा रहेगा। अगर जो हम 42 में 100 से भाग देंगे तो कैसे होगा, तो आप जान लीजिए 100 में जब 42 से भाग देंगे तो दशमलव जो है 2 अंक बाएं साइड खिसक जाएगा, मतलब इस साइड आ जाएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा 0.42। ये हो गया हमारा फाइनल आंसर। जो आप सबको प्रतिशत के बारे में समझ में आ गया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे और वीडियो के लिए। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।